सभी को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं हरियाणा में जो सरकारी कर्मचारी पुरानी पेंशन स्कीम को लेकर संघर्ष कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, उनके लिए एक अच्छी खबर है। डिटेल में आपको बताएंगे, चलिए शुरू करते हैं। पड़ोसी राज्यों में पुरानी पेंशन के फैसले पर राज्य सरकार में चर्चा, उप मुख्यमंत्री बोले इस पर मुख्यमंत्री से हुई है बातचीत। संघ ने कहा हमें एनपीएस में कोई संशोधन नहीं, ओपीएस की बहाली चाहिए। पड़ोसी राज्य राजस्थान और पंजाब के बाद हिमाचल प्रदेश सरकार की ओर से old pension स्कीम का फैसला लेने के बाद हरियाणा में भी इसे लेकर सुगबुगाहट शुरू हो गई है। इसे लेकर पिछले दिनों मुख्यमंत्री मनोहर लाल व दुष्यंत चौटाला में भी चर्चा हुई है। मंगलवार को एक सवाल के जवाब में डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने कहा कि पुरानी पेंशन स्कीम और नई पेंशन स्कीम को लेकर सीएम से चर्चा हुई है। अगर हम पुरानी पेंशन स्कीम और न्यू पेंशन स्कीम के अंतर को देखें तो ज़्यादातर नहीं है। उन्होंने कहा कि सरकार इस पर विचार कर रही है कि एनपीएस में ही शेयर बढ़ाकर कर्मचारियों को लाभ लेने का प्रपोजल लाया जाए, ताकि ओपीएस में मिलने वाले लाभ कर्मचारियों को मिल सके और इससे योजना को बदलने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। वहीं वहीं दूसरी तरफ डिप्टी सीएम का बयान आने के बाद कर्मचारी संगठनों ने कहा कि उन्हें पुरानी पेंशन बहाली के अलावा कुछ भी मंजूर नहीं। जजपा ने अपनी चुनावी घोषणा पत्र में पुरानी पेंशन स्कीम की बहाली का वादा किया था, इसलिए डिप्टी सीएम को सीधे उसी पर बात करनी चाहिए। तो भाई कुछ बदलाव होने वाला है, जो कर्मचारी हमारे संघर्ष कर रहे हैं उनका संघर्ष काम आने वाला है। सरकार में बात चली हुई है old pension स्कीम को लेकर। तो यही जानकारी आपको देनी थी साथियों। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद साथियों वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो।